Hello guys, welcome back to our channel that is CAREER WAVE। और आज हम लोग बात करेंगे EXAM GUIDELINES की, यानी what are the points that you should keep in mind while going for the examination. क्या क्या चीज़ें आवश्यक हैं जो आप जानें और समय के साथ में लेके जाएं। First of all wish you all the best और ध्यान रखें थोड़ा सा अगर कूल एंड काम रह पाएंगे तो आपके एग्जाम में ज़्यादा बेनिफिट होगा। Don't worry, whatever was decided to do by you, you have already done that. यानी आपने अपना काम कर लिया है, अब बस एग्जाम देना कल बाकी है, तो बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है, कूल काम होके जाना है। क्या क्या चीज़ें आपको करनी है तो ध्यान रखें, अगर आपने एडमिट कार्ड को अपने पढ़ा होगा तो आपको पता है कि उस पर एक फ़ोटो चिपकाना है। फोटो वही जो आपने फॉर्म भरते समय लगाए थे। सेकेंडली, जो भी फोटो आपने लगाया था उससे आपका चेहरा मेल खाना चाहिए, किसी और का फोटो कदापि नहीं चलेगा, ठीक है। इस पर लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन और जो सिग्नेचर है और जो कौन सी आईडी लगाए हैं ये वाला पार्ट है, ये वही एग्जाम सेंटर में जाके करना है। यानी जब आप एग्जाम सेंटर पहुंच जाएंगे तो वहां इन्विजिलेटर के प्रेजेंस में आप लिखेंगे कौन सी आईडी प्रूफ आपने दी है, कौन सा आपने जो आपका साइन है वो वाला पार्ट और लेफ्ट थंब थंब इंप्रेशन लगाएंगे। एंड सेकेंड ऑफ ऑल, जो भी आईडी प्रूफ आप लेके जाएंगे उस आईडी प्रूफ में प्लस आपके एडमिट कार्ड में सेम टू सेम आपका नेम मैच करना चाहिए। एंड सेकेंड थिंग is कि उसी आईडी जो ओरिजिनल आप लेके जा रहे हो उसी की एक फोटोकॉपी आपके एडमिट कार्ड के साथ में अटैच होकर के जाएगी भी। तो क्योंकि एडमिट कार्ड सबमिट हो जाएगा, इसका मतलब यह है कि एक एडमिट कार्ड की कॉपी या तो पीडीएफ रूप में या जैसे भी हो आप एक सेव करके जरूर रखें, क्योंकि पंद्रह के बाद आप एडमिट कार्ड दोबारा डाउनलोड नहीं कर पाएंगे और समस्या हो जाती है डीवी के टाइम पे। तो अपने फॉर्म की एक कॉपी लगे हाथ निकाल लीजिएगा, दूसरा एडमिट कार्ड की भी एक कॉपी लगे हाथ निकाल लीजिएगा। फॉर्म कैसे निकालेंगे तो उसमें जब टेलीग्राम चैनल पे जाएंगे उसी पे एक और लिंक है, उस लिंक के जरिए आप चाहें तो अभी आज तो निकल जाएगा, कल से वो भी नहीं निकलेगा, तो आज चाहें तो फॉर्म वहां से डाउनलोड कर लें। जो पहली लिंक है हमने शेयर करी थी वो फॉर्म निकल जाएगा, दूसरी लिंक से आपका एडमिट कार्ड निकल जाएगा। That means दोनों निकाल करके सुरक्षित तौर पर रख लीजिए अपने पास में, आगे काम आएगा। तो आईडी प्रूफ की बात हो गई। ध्यान रखें राशन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस लर्निंग वाला नहीं चलेगा। लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस या राशन कार्ड ये आईडी प्रूफ के तौर पे नहीं चलेंगे। इसके अलावा सभी सामान्य जितने भी आईडी कार्ड्स हैं आमतौर पे वैलिड हैं। वहीं पे सिग्नेचर एंड सब कुछ होगा। सिंपल क्लोथिंग में जानी है, आपकी क्लोथिंग एकदम सिंपल होनी चाहिए, बड़े बड़े बटन नहीं, कोई कैमरा इक्विपमेंट ये सब का सही नहीं रहना चाहिए, ऐसा कुछ रहे, एकदम सिंपल रहे। चप्पल में जाना है, सैंडल या स्लीपर में जाना है, जूते वूते नहीं पहन के जानी है, तो एकदम व्यवस्थित होके जाइए। कोई भी मेटेलिक ऑब्जेक्ट पहन के या लगा करके नहीं जाना है। अगर धार्मिक कंडीशन की वजह से आप पहन के जा रहे हैं, कलावा या छलावा जो कुछ भी आप कर रहे हैं, in that case you should be arriving at the centre before thirty minutes earlier. आप थर्टी मिनट्स अर्लियर पहुंचे, जल्दी पहुंचे और उसको डिक्लेयर कर दें वहां पहुंच करके कि देखिए मेरा धर्म है, मेरा धर्म कहता है मुझे ये करना ही पड़ेगा, अदरवाइज परीक्षा भले छूट जाए, धर्म नहीं छूटनी चाहिए। इन that case आप पहले से जाके वहां बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट थिंग ये है कि <clears throat> अगली बात की दो फोटोग्राफ आप लेके जाएंगे, और तीसरी बात यह है कि आप एक सिंपल सा पेन, क्या चीज, एक सिंपल सा पेन और उसके साथ में एक स्टाम्प अगर चाहें तो ले आ सकते हैं, ब्लू ब्लैक दोनों चलेगा। सिंपल पेन का मतलब ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। पानी की बोतल अगर ले जा रहे हैं ट्रांसपेरेंट लेके जाइए, ऑल दो उसमें मेंशन नहीं है। सोशल डिस्टेंसिंग आपको फॉलो तो करनी ही करनी है, जैसा कि उसमें मेंशन है, भगदड़ उगदड़ नहीं करना है। और इसके अलावा सैनिटाइजर और एक मास्क भी चाहें तो लेके जा सकते हैं फर्स्ट शिफ्ट वाले, just to be sure. Okay, तो मुझे पता है आप सबके अंदर तनाव है और थोड़ी थकान हमें भी हो गई बात करते करते, तो मुझे उम्मीद है, आशा है कि आप लोग अपने आप को बढ़िया से मैनेज कर पा रहे हो। सारा गेम स्ट्रेस और टाइम मैनेजमेंट का है। अगर तनाव और स्ट्रेस आपने मैनेज कर ली है तो मुझे लगता है कि इसमें कोई भी डाउट या दुविधा नहीं होगी आपको, ठीक है। तो कुल मिला जुला के जो मोटी मोटी तौर पे बात थी वो ये था कि एग्जाम वेन्यू पे आपको समय से जाना है और कितने समय पहले जाना है ध्यान रखना है, 15 मिनट अर्लियर पहुंचना है रिपोर्टिंग टाइम से पहले शिफ्ट वालों को। दूसरे शिफ्ट वालों को पता चल चुका होगा कि कितने बजे से एग्जाम शुरू हुआ, कितने बजे पहले जाना था। तो 15 मिनट पहले आप पहुंचेंगे, यानी 7:15 पे पहले शिफ्ट वाले लोग कल पहुंच जाएंगे। दूसरी चीज़, अपने साथ में जो आवश्यक चीज़ें हैं वो ज़रूर लेके जाएंगे। और तीसरी चीज़ ये है कि आप अपना फ़ोटो, अपनी आईडी प्रूफ सहजता से और आईडी प्रूफ की एक फ़ोटो कॉपी एडमिट कार्ड में अटैच करके ले जाएं। एडमिट कार्ड और फॉर्म का एक एक पीडीएफ अपने पास सुरक्षित रख लें, अदरवाइज कल से वो भी डाउनलोड नहीं होगा। ओके, तो इतनी मोटी मोटी तौर पे इतनी बातें थी। और अगर आपने कोई धार्मिक कारणों से मेटल वेटल लेके जाना है तो इन that case आप 30 मिनट अर्लियर यानी कि 7 ही बजे पहुंच जाइएगा सेंटर पे। ओके, तो एग्जाम कितने बजे शुरू होगा वो तो बात की बात है, फिलहाल पहले शिफ्ट वालों के लिए थोड़ी सी सरप्राइजिंग तो रहेगी ही। और मुझे लगता है कि आप बहुत आराम से बढ़िया से करके जाएंगे, करके आएंगे, है ना। तो झंडे गाड़ के आना है, मुझे आप पे भरोसा है। और हम देख रहे थे अभी बैठ के सबके बच्चे कमेंट्स, तो आमतौर पे आप लोगों की परफॉर्मेंस और मेहनत सब अच्छी है, ठीक ठाक है। रही बात कंटेंट्स की, कुछ कंटेंट में भी दुविधा अगर आ रही है, कुछ समझने में कहीं भी दिक्कत आ रही है तो अभी आप छोड़ दीजिए। जितना आपने पढ़ना था आपने पढ़ रखा है, आपको चुपचाप जा करके पेपर दे के आइए। ओके, तो इतना ही रहेगा। रिवीजन कैप्सूल से ही जितने कंटेंट आपको बेटर लग रहे हैं आप पढ़िए। जहां आपको लगे कुछ एरर या कुछ समझ में आ रहा नहीं आ रहा है उसको स्किप करिए, जो आ रहा है उतना पार्ट कर लीजिए। That means कि अभी ज़्यादा रिसर्च और एनालिसिस का टाइम नहीं है, उतना ही पढ़ें जितना आपको आता है। अगर पढ़ रहे हैं तो ज़बरदस्ती तौर पे, अदरवाइज मेरी सलाह यही रहेगी कि आज बढ़िया से खूब दूध और गर्म दूध और थोड़ा सा हल्दी मिला करके गर्म दूध पी के बढ़िया सोइए। सुबह सुबह नींद खुलेगी और खूब बेहतरीन फ्रेश माइंड से आप जाइएगा एग्जाम सेंटर पे। और नारे वारे अपना मत लगाइएगा, खाली एकदम कूल माइंड से थोड़ा सा एक्सरसाइज वाइज कर लीजिएगा तो ठीक है। बस इतनी सी ही बात थी मोटे मोटे तौर पे। पेन, मास्क, सैनिटाइजर की बोतल, एक स्टाम्प और पेन ट्रांसपेरेंट वाला होना चाहिए, एक आईडी आईडी कार्ड, उसका फोटोकॉपी और एडमिट कार्ड। इतनी सारी चीज़ें आपको अपने साथ में चाहें तो लेके जा सकते हैं। एडमिट कार्ड, आईडी प्रूफ और उसकी फोटोकॉपी प्लस दो फोटो, इतनी बातें तो कंपलसरी हैं। बाकी पेन, स्टाम्प, बाकी सारी चीज़ें हो सकता है वहीं पे भी मैनेज हो जाए, है ना। और अगर हो सके तो सारा कुछ लेके ही जाएं, ऐसा कोई रिस्क ना लें। कपड़े सिंपल पहनना है और कोई भी कड़ा छड़ा नहीं, कोई मेटेलिक वाला चीज़ नहीं। चप्पल सादी चप्पल या फिर सैंडल पहन के जाना है। जूते बिल्कुल मत पहन के जाइएगा, दूसरा कोई बदल ले जाएगा क्योंकि बाहर ही निकालना पड़ जाएगा। ओके, सो मेटल डिटेक्टर से टेस्टिंग होगी तो मतलब थोड़ा समय से आपको जाना है। बायोमेट्रिक करनी है तो मेहंदी वहदी या उल्टा पलटा चीज़ें मत लगा के जाइएगा। अगर हाथ वाथ में कलर वलर लगा है छुड़ा उड़ा के बढ़िया से जाइएगा। कोई भी तरीके का छलावा वलावा टाइप का नहीं दिखना चाहिए। और बाकी अगर आपको थोड़ी थोड़ी भी रिस्क लग रही हो अपनी चीज़ पे कि बहुत पुराना फोटो कर दिया था, अभी मैच नहीं करा, इन दैट दोज केसेस, बस समय से पहुंच जाइएगा सेंटर पे। ओके, बाकी कोई विशेष दिक्कत उक्कत नहीं आती, घबराइएगा नहीं। Okay, so that was all, wish you the best. अपना ख्याल रखें, अपने आसपास लोगों का ख्याल रखें, थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टेड रहें। रोज भले कंसंट्रेटेड रहते थे, आज डिस्ट्रैक्ट होना है, मन को शांत रखना है, अपने काबू में रखना है और सुबह सुबह जाके पेपर दे के आना है। पेपर आने, दे के आने के बाद में हमें ज़रूर बताना है कि किस तरीके से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से लगभग आए, सो that कि हम एक अपडेट ग्रुप में भी और जगह डाल सकें। ग्रुप में भी आप चाहो तो पोस्ट कर सकते हो, it's up to you. Okay, so that was all for the day. Wish you the best, bye bye.